करस्टीवी के सीरियल मेरा बलम थानेदार में बुलबुल और वीर की लाइफ से एक मसीबत जाती है तो दूसरी आ जाती है अब दृष्टी दी का भी हिसाब किताब पूरा करना होगा और इसी के लिए बुलबुल ने कर ली है वीर के साथ मिलकर प्लानिंग बुलबुल का दिमाग के स्पीड पर चलता है ये तो सब जानते ही है और वीर भी उसके आइडियाज और प्लान्स सुन सुन कर शौक्ड हो रहा है वीर बोलता भी है कि वो IPS ओफिसर है और बुलबुल को इस तरह की बाते नहीं करनी चाहिए और बुलबुल बोलती है कि वीर को IPS ओफिसर की वर्दी मिलने में अभी भी तीन दिन है तो इसलिए वीर बुलबुल का हर प्लान में साथ दे सकता है बुलबुल जाती है अपने लिए वो मूर्ती चुराने के लिए जो उसे बहुत पसंद होती है और बड़ी चुपके से जाती है वीर उसे पूरी तयारी के साथ बेशता है कि अगर उसे कुछ हो भी जाये तो उसके पास oxygen cylinder हो और बाकी जरूरी चीजे हो बहाँ वो पॉँचती है मूर्ती चुराने के लिए तो दृष्टी आ जाती है according to plan और आती है और वो बुलबुल से मूर्ती चीनने लग जाती है और इसी चीना जब्टी में दृष्टी के हाथ से बुलबुल को धक्का लगता है और बुलबुल को चोट लग जाती है और वो वहीं भी होशो जाती है दृष्टी बुलबुल को इस तरह से देखकर हैरान रह जाती है इतने में वहाँ पर वीर आता है और इल्जाम लगाता है दृष्टी पर कि उसने बुलबुल को मार दिया वीर बुलबुल को उठाने की कोशिश करता है उसे ओक्सीजन मास्क लगाता है और उसके बाद दृष्टी का गला भी दबाता है हम आपको बता दे कि ये पूरी की पूरी फ्लानिंग बुलबुल की है वहीं तूसरी तरफ जब ये फ्लानिंग चल रही होती है तो वीर और बुलबुल एक दूसरे से दूर नहीं रह पाते है और फ्लानिंग के बीच में दोनों का रोमांस निकल कर आता रहता है जहाँ पर वीर बुलबुल को किस करने की कोशिश करते भी नसर आते हैं। काफी जादा क्यूट होने वाले ये मुवमेंट्स और एंटर्टेन्मेंट का डोस्तो भरपूर रहने वाला है ही।